नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का सत्या एक्सेलेंट यूट्यूब चैनल पे। अभी आप स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन देख रहे हैं। ये नोटिफिकेशन जारी किया गया NTPC limited के द्वारा। जी हाँ, और इसमें जो अप्लाई कर पाएंगे, मैं आपको सबसे पहले उनका क्वालिफिकेशन दिखा देता हूँ, आप यहाँ पर ध्यान से देखिए। इसमें डिप्लोमा छात्र अप्लाई कर पाएंगे और जो छात्र ITI का कोर्स कंप्लीट कर चुके हैं NCVT से या SCVT से, वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। या जो छात्र यहाँ पर ITI और डिप्लोमा दोनों कंप्लीट कर चुके हैं वो लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो अप्लाई करने का प्रोसेस क्या रखा गया है और कितने वर्ष के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और किन पोस्ट पर यह भर्ती निकल के आ रही है, पूरी जानकारी आपको देने वाले इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को आप बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं साथियों, ये आपका बैकलॉग वैकेंसी के अंतर्गत जारी किया गया है, जिसमें NTPC limited के अंतर्गत आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर आप देखेंगे इसका पूरा यहाँ पर किन किन यहाँ पर पोस्टों पर कितनी यहाँ पर सीट खाली है, तो आपको जो यहाँ पर देखने को मिल जाता है डिप्लोमा धारक के लिए अलग देखने को मिल जाता है और ITI धारक के लिए यहाँ पर अलग सीट आपको देखने को मिल जाती है। तो ITI के लिए यहाँ पर ज़्यादातर सीट खाली नहीं है। ITI छात्र ध्यान रखिएगा, आपके लिए टोटल यहाँ पर 11 सीट ही खाली है। 11 सीट खाली है। इस पर यदि आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, आपके लिए सुनहरा मौका है। आप साथियों इसके बारे में आपको बता दें, यदि आपका इसमें सिलेक्शन हो जाता है तो आपको कहाँ पर बुलाया जाएगा, कहाँ पर आपका जॉब लोकेशन होने वाला है। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है रायपुर। जी हाँ, यदि आपका इसमें पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, आप इसमें सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपको रायपुर बुलाया जाएगा और वहीं आपका जॉब लोकेशन भी इस नोटिफिकेशन में दिखाया जा रहा है। नीचे आप आइए स्क्रॉल करते हुए साथियों, तो यहाँ पर आपको अदर जानकारी भी देखने को मिल जाती है, कैसे इसमें सिलेक्शन होने वाला है आपका, और यहाँ पर किन पोस्ट पर ITI के छात्र अप्लाई कर पाएंगे और उनकी किस पोस्ट पर डिप्लोमा के छात्र अप्लाई कर पाएंगे। अब साथियों यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं, ये जो फॉर्म है कब से भरना स्टार्ट होगा और फॉर्म भरने की अंतिम तिथि क्या रखी गई है। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, जो इसका फॉर्म भरने का और रजिस्ट्रेशन का यहाँ पर स्टार्ट तिथि जो रखा गया है वो 20/7/2023 से स्टार्ट हो चुका है और फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि रखी गई है वो 12/8/2023 रखा गया है। तो 12/8/2023 से पहले अर्थात 12 अगस्त 2023 से पहले आप इस फॉर्म को अप्लाई कर लीजिएगा, नहीं तो फॉर्म भरने की जो तिथि है इसकी समाप्त हो जाएगी, इसको ध्यान रखिएगा। अब साथियों आप यहाँ पर नीचे आ जाइए, तो यहाँ पर कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है इसके बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है और फॉर्म भरने वाले छात्रों को कितना फीस पेमेंट करना पड़ेगा इसके बारे में भी इन्होंने जानकारी दे रखी है। तो फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है और वहां से आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और दूसरी चीज़ ध्यान रखिएगा, इसमें जो आपको फीस पेमेंट करना पड़ेगा वो किसी भी माध्यम से आप फीस पेमेंट कर सकते हैं। और इसमें जो फीस चार्ज रखा गया है ध्यान रखिएगा, जो छात्र OBC, NCL या जनरल के अंतर्गत आते हैं उनको 300 रुपये देना है। बाकी जो छात्र SST, PWBD या एक्स सर्विस मैन के अंतर्गत आते हैं उनको कोई भी यहाँ पर पेमेंट देने की ज़रूरत नहीं, बिल्कुल उनके लिए फ्री फॉर्म है। इसके बाद साथियों अब यहाँ पर देखिए इसमें कैसे आप सिलेक्शन पा सकते हैं, मतलब कि इसमें जो आपका होगा कैसे सिलेक्शन होगा। तो सबसे पहले आपका इसमें रिटेन एग्जाम किया जाएगा। जी हाँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट स्टेज में यहाँ पर कहा जा रहा है ऑनलाइन टेस्ट, ठीक है। इसमें आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा जिसमें आपको 120 क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे जो कि मल्टीपल टाइप के क्वेश्चन होंगे। और साथियों सेकेंड स्टेज में आपका यहाँ पर टेस्ट यहाँ पर रखा गया है, लेकिन सेकेंड स्टेज में उन छात्रों का होगा जो कि फर्स्ट स्टेज में जिनका कंप्लीट हो चुका है, तो दो स्टेज में आपका जो होगा इसमें एग्जाम कराया जाएगा, इसको ध्यान रखिएगा। बाकी यदि आप इसमें सेलेक्ट हो जाते हैं साथियों तो दूसरा जो आपका प्रोसेस चलने वाला है वो इसमें आपका मेडिकल होगा और तीसरा जो प्रोसेस आपका चलने वाला है इसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो साथियों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको बुलाया जाएगा और जब आपका इसमें जो होगा ऑनलाइन यदि आप टेस्ट देते हैं उसमें आपको सेलेक्ट हो जाते हैं तो, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो आपको बुलाया जाएगा वो आपको ईमेल आईडी के माध्यम से पता चल जाएगा कि कहाँ पर बुलाया जा रहा है। तो वहाँ पे जाकर आपको सारे डॉक्यूमेंट लेकर जाना है जो फॉर्म भरते समय आप डॉक्यूमेंट यूज कर रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर पेमेंट की बात करें तो इसमें जो आपको पेमेंट दिया जाएगा 24,000 पर मंथ यहाँ पर पेमेंट देने की बात कही गई। स्टार्टिंग पेमेंट आपका इतना ही रखा गया है, तो ऐसा मौका आपको नहीं मिलेगा। आप फॉर्म को अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। और इसमें ध्यान रखिएगा साथियों, जो आपका ITI का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए वो NCVT या SCVT से ही होना चाहिए, अदर से नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे।